बदलो, सही मार्ग पर चलो। हम भारतवासी हैं, सबको सही रास्ते पर चलने की प्रेरणा देते हैं। सोच बदलो, सही मार्ग पर चलो। मैं हूं aajsubahtimes। नमस्कार, मैं हूं Lal CHAND SONI। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी को यजमान के नियम और पालन करने का यह सौभाग्य मिल रहा है। वहीं पर देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी 22 जनवरी 2024 में प्रभु श्री राम जी का प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। सबसे पहले तिलक देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी 11 दिन पहले अनुष्ठान करना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि प्रभु श्री राम जी का तिलक और उसके बाद आरती करने के लिए कुछ नियम और पूजा पाठ करने का हमारे देश में परंपरा है, जो, अ, या जो है 11 दिन व्रत रहना पड़ता है। उसके बाद जो है अपनी मर्जी के अनुसार ज़मीन पर लेटना और चप्पल न पहनना, यह सब नियम हमारे देश में, चाहे नवरात्र का समय हो या जो है कोई भी पूजा पाठ या, अ, मठ मंदिर का जो है पूजा पाठ करना हो। वहीं पर आज यह सबसे बड़ा जो है पर्व, अ, 22 जनवरी 2024 को, अ, रामलला जी अपने, अ, जो है, अ, राम जन्मभूमि में विराजमान हो रहे हैं। वहीं पर देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी यजमान के रूप में या जो है व्रत और जो है नियम अनुष्ठान कर रहे हैं। यह बहुत बड़ा सौभाग्य है और यह भाग्य है कि आज सभी देशवासी कितना खुश हैं कि यह प्रभु श्री राम जी अ-, अवध नगरी में टेंट से निकलकर और महल में अपने जन्मभूमि में विराजमान हो रहे हैं। वहीं पर देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी नारियल पानी पीकर और 11 दिन अनुष्ठान कर रहे हैं, जमीन पर लेट रहे हैं और जो है बहुत सी जो पवित्र जो है पूजा पाठ करने का सौभाग्य है या बहुत बड़ा भाग्य मिल रहा है आज देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी और सबसे पहले जो है आरती करने वाले हैं। इसलिए पवित्र जो है पावन अपने जो है तन मन सभी को पवित्र करते हुए और या जो है व्रत है। वहीं पर देश के प्रधानमंत्री श्रीमोदी जी चाहे कोई भी व्रत हो, चाहे अगर नवरात्र का है तब भी पूरा जो है 7-8 दिन रहते हैं नवरात्र और पूरी जो है सनातन धर्म की जो है कार्यों को सांस्कृतिक रीति रिवाज के अनुसार कार्य करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, व्रत रहते हैं। तो यह सब तो देखा गया है। और वहीं पर जो है आज 22 जनवरी 2024 को प्रभु श्री राम जी के सबसे पहले आरती और उनका चरण अभिनंदन करने वाले देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी कर रहे हैं। वहीं पर आज जो है या यह सब पूजा पाठ करने से पहले अपने आप को जो है इस तरह से व्रत 11 दिन रहकर और नारियल पानी और जो है ज़मीन पर लेटना बहुत बड़ा या गर्व की बात होती है। देश और दुनिया जो भी सुन रहा है सभी यह संदेश अपने आप को गौरवान्वित कर रहा है कि हम भारत जैसे लोग, हम भारत के नागरिक हैं, हम गर्व से कहते हैं। यह सब आज जो है देखने को मिल रहा है। तो वहीं पर भारत की जो है देश के सभी प्रधानमंत्री श्री मोदी जी खुद राममय हैं और संपूर्ण भारत और विश्व भर में राममय अवधपुरी से संदेश दिखाई दे रहा है। देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी अयोध्या में प्रभु श्री राम जी का प्राण प्रतिष्ठा जो है इससे पहले 11 दिन से प्रभु श्री राम जी का तिलक और आरती करने के लिए खुद तपस्वी बनना और यह बहुत प्रभु श्री राम जी के लिए सिर्फ नारियल पानी और नियम धर्म से ज़मीन पर लेटना बहुत ही महत्वपूर्ण है। यजमान के रूप में कार्य करते हुए उपवास कर रहे हैं और यह व्रत बहुत बड़ा संघर्ष और बहुत बड़ा कठोर, बहुत बड़ा जो है महत्वपूर्ण है। देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी जो है माता रानी का नवरात्र में हो या किसी भी पा, पूजा पाठ करना हो तो या जो है कठोर व्रत के साथ जो है जो है सात दिन व्रत रखते हैं। अपने धर्म के प्रति सनातन धर्म की रीति रिवाज संस्कार, भारत की सांस्कृतिक रीति रिवाज भारत ही समाहित है, जो ज्ञान का अनमोल भंडार है भारत। और या अपना संस्कार बचाने के लिए हर किसी को इस तरह से कार्य करना चाहिए और करते भी हैं। और यह देश का सम्मान है, या देश का अनुष्ठान है, या मेरे देश की महत्वपूर्ण रीति रिवाज देखने को मिल रही है। भारत की हर वह महत्वपूर्ण है जो संस्कार और रीति रिवाज हमारे देश की बोली भाषी मिठास या भंडार है, अनमोल खजाना है, अनमोल रत्न है। मेरा भारत है जो कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी जाता है तो वह उसकी मान सम्मान होता है। यदि वह भारत का है, भारत का जो है या कहता है और भारत की या मंदिर का पूजा पाठ जिस तरह से हम सभी लोग करते हैं, आए दिन सुबह सुबह पूजा पाठ करते हैं, नियम धर्म से रहते हैं, व्रत रहते हैं। बहुत से शुक्रवार, बहुत से वीरवार, बहुत से मंगलवार या कठोर परिश्रम के साथ मान्यताएं पूर्ण करते हुए सभी लोग जो है बहुत से करते हैं। तो यह है उसी का एक हिस्सा है जो देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी 22 जनवरी 2024 को प्रभु श्री राम जी रामलला जो है विराजमान हो रहे हैं राम जन्मभूमि में। और यह बड़े भाव और सौभाग्य और मंदिर पूजा पाठ करना और कठिन परिश्रम से गुजरना होता है। वहीं पर देवी देवताओं की पूजा अर्चना करना ही तो उनके लिए व्रत और खान पान, सोना, लेटना हमारे धर्म में यह सब लिखा हुआ है। रामायण हो या रामचरितमानस हो या उपदेश हो या उपनिषद, सभी हमारे देश में सब कुछ वेद इसका वर्णन किया गया है, जो सरलता से सभी को बताया जाता है। यह आज संपूर्ण भारतवर्ष राममय है, संपूर्ण भारत हो चुका है। सभी महिलाएं, बुजुर्ग, युवा साथी, बच्चे भी जय जयकार श्री राम जी की गुणगान और जय जय श्री राम की मंत्र के साथ सभी सोते जागते आज देखने को मिल रहा है। तो फिर हम आपसे मिलते हैं किसी मुद्दे के साथ, तब तक अपना ख्याल, परिवार, देश का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।